हाय एवरीवन, आप सबका अपने इस चैनल पे स्वागत है। देखिए CBSE class 10 और 12 वाले बच्चे, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी खास और इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि सीबीएसई के एग्जामिनेशन कंट्रोलर ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है, जिसमें आपको इस अपडेट जानने के बाद आपको काफ़ी रिलैक्सेशन महसूस होगा और आप अपने प्रिपरेशन में और भी अच्छी तरीके से बगैर टेंशन को, जो काफ़ी टेंस में अभी हमारे बच्चे हैं, क्योंकि बहुत ही कम समय मिल पाया है, क्योंकि बीच में सोशल मीडिया में इस बार से मैसेज था कि कोविड लेके अब आपका एग्जाम आगे बढ़ जाएगा, जिसके कारण बहुत से बच्चे थोड़ा से पढ़ाई में ढील कर दिए थे, उनको बहुत बड़ा रिलैक्स मिलने वाला है। सो गाइज, एग्जामिनेशन कंट्रोलर आपके जो सीबीएसई के हैं, उन्होंने क्या बात कही है जिससे आपको टेंस खत्म होने वाला है। सो गाइज, वीडियो के साथ बने रहिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लोगों तक बहुत शेयर करोगे, क्योंकि सही अपडेट के साथ मैं इस चैनल पे आपको वीडियो अपलोड करता हूं। तो सबसे बड़ी बात मैं कह दूं कि देखो, CBSE class 10 और 12 वाले बच्चों, आप सभी का एग्जामिनेशन जो है वो आपका डेट पता है, लेकिन श्याम भारद्वाज जी आपके एग्जामिनेशन कंट्रोलर ने जब उनसे लीडिंग न्यूज चैनल ने बात किया, जो कि ऑन द स्क्रीन आप देख सकते हैं, बात किया, तो उन्होंने साफ साफ कहा है कि बच्चों को डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ सिर्फ इतनी ही हो रही है कि कॉन्सेप्ट बेस पर क्वेश्चन पर, यानी आप जो भी, चाहे मैथ्स पढ़े हो, चाहे साइंस पढ़े हो, चाहे एसएसटी पढ़े हो, कोई भी सब्जेक्ट आपका है, या टेन ट्वेल्व वाले बच्चों का आपका फिजिक्स है या केमिस्ट्री या बायो, जो भी पेपर होगा, सारे में आपको कॉन्सेप्ट बेस पर क्वेश्चन पूछा जाएगा। एमसीक्यू क्वेश्चन आपको जो है वो तो मिनिमम आपको पास कर ही दे रहा है, उसके लिए आपको ज़्यादा फिक्र नहीं करना है। लेकिन एग्जामिनेशन कंट्रोलर ने आपको सबसे बड़ी बात यह कहा कि एग्जाम लेके आज जिस तरह से हवा चल रहा है कि एग्जाम बहुत स्ट्रिक्ट होगा, बहुत ही टाइट होगा, बहुत ही परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और बहुत तरह की बातें मैसेज चल रहा है, उस पर श्याम भारद्वाज जी ने विराम लगाते हुए कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, एग्जाम बच्चों का बहुत ही बेहतर होगा, पेपर बहुत स्ट्रिक्टली नहीं आएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन आएंगे जिसमें बच्चों लोगों को जवाब देना आसान होगा। दूसरी बात यह है कि देखो, उन्होंने एक और बात को चर्चा किया कि बच्चे जो एग्जामिनेशन में जो पेपर लिखेंगे वो वर्ड लिमिट में लिखेंगे, यानी वर्ड में लिखेंगे जो भी वो एक लिमिट में रखेंगे, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन करके नहीं लिखेंगे। और दूसरी बात उन्होंने कहा कि स्टेप मार्किंग है, इसलिए आप बच्चों को परेशान नहीं होना है कि अगर उन्होंने किसी क्वेश्चन का अगर पाँच लाइन में आंसर है और एक लाइन भी उन्होंने लिख दिया तो उन्हें वो मार्क्स ज़रूर मिल जाएगा। तो ये बहुत बड़ी बात है, स्टेप मार्किंग है, प्लस पासिंग मार्क्स के लिए आप सब अच्छे जानते हैं थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लगना है। लेकिन मैं हमेशा कह रहा हूँ कि थर्टी थ्री परसेंट पर आप मेहनत, आप फोकस ना करो, आपको नाइन्टी फाइव प्लस लाना है, लाना है ना। एडमिट कार्ड जो है आपको मंडे से लेकर वेडनेसडे के बीच में आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, जो कि अपलोड होगा। लेकिन फिर आपको स्कूल से ही, स्कूल से मेन जान लीजिए एडमिट का आपको, आपको स्कूल से ही अलॉटमेंट होगा, ठीक है। तो मंडे को आपको एडमिट कार्ड मिल जाने की संभावना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको वेडनेसडे जाएगा, यानी नेक्स्ट वीक में आपको एडमिट कार्ड आपको स्कूल से मिल जाएगा। सो गाइस, ये छोटी सी वीडियो था जो कि आप तक मैंने शेयर किया। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।